नुस्खे देशी चैनल में आपका स्वागत है अयूवेद में थाइराइड से संबंधित रोग को उफ्टु ग्रंथी विकार कहा गया है यहां अनुचित आहरविहार एवं तनाव पूर्ण जीवन जीने की वज़ा से होता है इसमें वाथ पित्तव कफ का असंतुलन और मुख्य रूप से वाथ एवं कफ विकार के कारण होता है थाइराइड जड से खत्म करने के लिए आयूरवेदिक तरीकों को आजमा सकते है आयूरवेदिय उपचार द्वारावात और कफ दोशों को संतुलित कर थाइरोइड का इलाज किया जा सकता है वास्तव में एलोपैथिक चिकित्सा में थाइराइड विकार के लिए स्टीरोइड का सेवन कराया जाता है जो की हानिकारक होता है इसलिए थाइराइड जड़ से खत्म करने के उपआयों में आयूरवेदिक चिकित्सा प्राकृतिक चिकित्सा होने के कारण सबसे अच्छा माना जाता है ऐसी कई चीजे हैं जिनका रोजाना अपने घरों में खानपान के रूप में उपयोग करते हैं और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इनी चीजों का प्रयोग थाइरोड रोग में बेहत फाइदेमंद होता है कैसे? आईए जानते हैं मुलेठी से थाइरोड का इलाज मुलेठी का सेवन करें शोद के अनुसार मुलेठी में पाया जाने वाला प्रमुक घटक च्रीटरपेनोड ग्लाइसेरी थेनिक एसिड को बढ़ने से रोगता है तुलसी के प्रयोग से थाइरोड का उपचार दो चम्मच तुलसी के रस में आधा चम्मच एलोवेरा जूस मिला कर सेवन करें हरे धनिया के इस्तमाल से थाइरोड में फाइदा हरे धनिया को पीस कर एक गिलास पानी में घोल कर पिए त्रिफला चूर्ण से थाइरोड से लाब प्रतिदिन एक चम्मच त्रिफला चूर्ण का सेवन करें हल्दी और दूद से थाइरोइड की बीमारी का इलाज प्रतिदिन दूद में हल्दी पका कर पीना भी थाइराइड के घरेलू उपचार के अंतगर्थ आता है लौकी के उप्योग से थाइरोइड में फाइडा खाली पेट लौकी का जूस पीना भी थाइराइड के घरेलू उपचार के अंतगर्थ आता है काली मिर्च के सेवन से थाइरोइड का उपचार थाइराइड के घरेलू उपचार में नियमित रूप से भोजन में थोड़ी मात्रा में काली मिर्च का सेवन करें थाइरोड के दौरान आपका खानपान थाइरोड रोग में कम वसा वाले आहार का सेवन करें ज्यादा से ज्यादा फलो एवं सबजियों को भोजन में शामिल करें विशेशकर हरी पत्तेदार सबजियों का सेवन करें इनमें उचित मात्रा में आईरन होता है, जो थाइरोड के रोगियों के लिए फाइदे मंद है पोशक कत्वों से भरपूर भोजन करें, विनरल्स और विटामिन से युक्त भोजन लेने से थाइरोड कंट्रोल से मदद मिलती है आयोडीन युक्त आहार का सेवन करें नट्स जैसे बादाम, काजू और सूरज मुखी के बीजों का अधिक सेवन करें इनमें कौपर की परियाप मात्रा होती है, जो कि थाइरोड में फाइदे मंद होता है थाइराइड के घरेलू उपचार के अंतगर्थ दूद और दही का अधिक सेवन करना चाहिए थाइराइड के घरेलू उपचार में विटामिने का अधिक सेवन करना शामिल है जैसे गाजर खाना जंक फूर्ड एवं प्रिजर्वेटिव युक्त आहार को नहीं खाए यह थे थाइराइड को ठीक करने के आसान और घरेलू उपाए अगर आपको हमारी यह विडियो अच्छी लगी तो हमें फेस्बुक पर लाइक फॉलो करें यूच्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल को दबाएं अगली बार हम फिर से होंगे आपके सामने नए देसी नुस्खे के साथ तब तक हमें दीजिए इजाज़त नमसकार